क्लास 8 के स्टुडेंट का इस वीडियो में स्वागत देखें आज हम परहेंगे चैप्टर 2 Microorganism, Friend or Fore Microorganism हमारे लिए Friend है या Four है इसके बारे भी सैप्टर में हम परहेंगे Friend का अर्थ होगे कि वो आपके मित्र हैं दोस्त हैं यानि वो हमारे लिए Beneficial है और Four यानि की Enemy उनसे हम वो किस प्रकार हानी होती है उनके उनसे क्या Effect हमारे लाइफ पर पढ़ता है इस चैप्टर भी यह पढ़ना है क्या उनका commercial use है क्या-क्या उनकी uses है जो हमारे लिए Beneficial और क्या हमारे लिए Unbenefit है तो फर्स्ट हम जितने भी living creatures हैं इस अर्थ पर उसको में तीन केटेग्री में भाटा गया है प्लांट एरनिमल्स एड्माइक्रो आगीनिस्म प्लांट और आणिमल्स और हम देखते हैं हम सभी देखते हैं अपने आई के द्वार आई के थुट बत कुछ जो हैं वो हमको दिखाई नहीं देते हूं, बट इस अर्थ के सर्फिस पे, हर सर्फिस पे, यानि कि वो कोल्ड एरिया हो तो हर्ट रिजर्ण हो, डिजर्ट रिलाका हो, या पोलर हो, या इविन ओशियन, अर्थ क्रस्ट, या यहां तर कि अपकी घर में गीजर है, कुलर है, उसके अंदर भी या मैट कार्पेट विछा हो गया, उसके अंदर भी कुछ सारे लिविंग ओर्गिनिस्ट पाय जाते हैं, जिपको हम देख नहीं पाते हैं, यहां इविन आपकी बॉड़ी में भी, अभी आपकी बॉड़ी के सर्फिस पे, बहुत सारे ओर्गिनिस्ट हैं, लेकिन उनको हम हम नहीं देख पाते हैं, कुछ हमारे लिए बेनिफिशल हैं, कुछ नहीं है, तो जिनको हम अपने नेकेट आई से ऐसे नहीं देख पाते हैं, उनको हम माइक्रो ओर्गिनिस्ट पहसे हैं। Micro-organism means very small creature which cannot see through our naked eye, unknown as micro-organism. ऐसे small creatures, very small creatures, जिनको में अपनी आँखों के थूप, आँखों के दौरा नहीं देख पाते हैं, उसको सुष में जीव करते हैं, micro-organism या microbes करते हैं. या ऐसे भी कर सकते हैं, which organism which cannot see without the help of microscope, बिना microscope की मदद सहायता लिए, भी जिस organism को नहीं देख पाते हैं, उसको हम micro-organism करते हैं. Micro-organism का जो अध्यान किया जाता है, जिस सब्जेक के तहद, उसको microbiology करते हैं, जिसे कि आप biology परते हैं, science में तिन category होगा, फिस chemistry biology, तो biology में भी अलग-अलग categories आती हैं, उसी तरह जिसमें micro-organism का study किया जाता है, उस category को हम करते हैं, microbiology, और जिस जो इसका study करता है, जो वेक्टे हैं, उसको करते हैं, microbiologist, the one who study about the micro-organism, as known as microbiologist, उसको microbiologist के नाम से जानते हैं, जिसके तहद, micro-organism करते हैं, उसको microbiology करते हैं, micro-organism जो होते हैं, वो unicellular और multicellular, दोनों होते हैं, हमारा body जो है, वो multicellular है, बहुत सारे cell से बना हुआ है, living organism का जो सबसे small unit होता है, वो cell होता है, तो जो एक cell से बने होने वाले creature को unicellular करते हैं, बहुत सारे cell से मिलकर बनने वाले organism को multicellular करते हैं, micro-organism जो होते हैं, वो living, unicellular होते हैं, micro-organism को चार भावों में बाटा गया है, चार ग्रूप में बढ़ते हैं, उन्ता classification चार ग्रूप में हैं, फर्स्ट है bacteria, अलग सेकेंड है अलगा, थार्ड है fungi, फूर्थ है protozova, यह free-living भी होते हैं या parasite भी होते हैं, parasite यानि कि किसी भी अगर animals या plant के अंदर जीवित रहना या ऐसे भी, जैसे कि Amima जो है वो free-living microorganism है, उसके रावा एक वारस भी आता है, इसको भी हो microscopic organism ही करते हैं, यह cable parasitic, यह किसी और के body में reproduce करता है, they reproduce only inside the cells, like bacterium, plant and animals, यह किसी दुसरे के body part के अंदर अपना reproduction करता है, reproduce करता है खुद को, जैसे कि cold हुआ, influenza हुआ, यह सब क्या है virus disease है, और आजकल एक common virus disease निकला है, corona जिसके कारण हम इस माध्यांग से आजकल हम परहाई कर रहे हैं, वो भी क्या virus disease है, micro organs के तहत होने वाले बीमारी हैं, इसके अलाबा आपको जो dysemalaria होता है, या dysentery होता है, वो bacteria causes disease है, poly or chicken, यह सब जो है virus quarter disease है, इसके अलाबा टाफाइड और टीबी, यह bacteria causes disease है, इसके आज हम इतना ही परहेंगे, next video में आगे परहेंगे, और description box में कुछ questions दिये हुए है, इसी से related, उसको आप homebook copy में बनाका पूरा कीजिए, और description box में link दिया हुआ है, उसको आप download करके homebook पूरा कीजिए, फिर copy, क्रक्राइब ही क्रक्राइब सेक्ड़ते का मवाले हैς é जसको doing okay,